अयोध्या में राम मंदिर प्रतिष्ठा का असर कानपूर के डॉक्टरों में भी देखने को मिल रहा है स्री राम मंदिर प्रतिष्ठा से पहले कानपूर में डॉक्टर्स एसोशेशन ने परचे पर आरेक्स की जगह राम लिखना शुरू कर दिया है स्री राम मंदिर अभिशेक उत्सव के साथ तालमिल बिठाते हुए कानपूर में डॉक्टर अपने नुष्खे में परामपुरिक आरेक्स प्रतिक को भगवान राम के नाम से बदल रहे हैं डॉक्टर अशोशियेशन द्वारा जारी सर्कूलर के बाद एक अनोखे कदम में कानपूर में डॉक्टरों ने परामपुरिक नुष्खे के प्रतिक आरेक्स को भगवान राम के नाम से बदलने का फैसला किया है डॉक्टर अशोशियेशन कानपूर मेडिकल कॉलेज और अन्य चिकिसको के नेत्रितों में इस निर्णय का उद्ध्र चिकिसा पत्ति को अयोध्या में राम मंदिर के अविश्यक समारों से समबंधी चल रहे समारों के साथ जोड़ना है यह कदम राम मंदिर में शहर की मजबूत भगदारी के हिस्से के रूप में आया जैसे जैसे प्रशाशन और नागरीक राम राज की अस्थापना की मांग में एक जुट हो रहे हैं डॉक्टर राम को अपने नुष्खों में सामिल करके परिवर्तन में योगदान दे रहे हैं बता दे लैटिन शॉब्द आरेक्स जो रिशी पेयर से लिया गया है जिसका अर्थ है डौ टेक परामपरिक रूप से एक मरीज के इलाज के लिए डौक्टर के दावे का प्रतिक है जो उपचार के देवता माने जाने वाले रोमन देवता बुद्ध का अवाहन करता है हलंकी कानपूर में डॉक्टर अपने नुष्खे पर आरेक्स के स्थान पर राम राम का हवावन करके इस कदम को स्विकार कर रहे हैं कानपूर के डॉक्टर ऐसोशेशन के एध्यक्ष डॉक्टर बियन अचारिया ने कहा यह बदलाओ केवल प्रतिकात्मक नहीं है या भारतिय संस्कृति में भगवान के नाम पर गतिविध्या शुरू करने की परंप्रा के अनुरूप है। उन्होंने कहा कि नुष्खे पर राम लिखने से कोई धार्मिक बाधा नहीं है। या भारतिय संस्कृतिक की पहचान का प्रतिनित्यों करने का एक समानजनक तरीका है। डॉक्टर्स एसोशीशन के अध्याक्ष डॉक्टर वियन अचार्या से इस संबंध में बातचित की हमारे कानपूर ब्यूरो चीफ सुनिल गुपता ने। प्रतिस्था को लेकर लगातार तैयारियां की जा रही है। इसी करम में कानपूर में भी अब डॉक्टर्स एसोशीशन ने एक नया सर्कुलर जारी किया है जिसको लेकर के एक नया अध्याय यह कहा जा सकता है कि रोगियों को जो इलाज मिलता था अब उसमें काफी कुछ डॉक्टर वियन आचारिया जी जो अभी तक दवाईयों जो परचे थे उन पर आरेक्स लिखा जाता था इसका क्या मतलब होता था और अब आप लोग राम लिख रहे हैं इससे क्या लगता है मरीजों को किस तरीके से फाइदा हो आरेक्स लेटिन शब्द है और यह पुरा जो भी हम नीचे दवाएं लिख रहे हैं परचे में उस दवा का असर अच्छा मिले उस हीलिंग देवता का प्रणाम करते थे पहले तो इसलिए आरेक्स लिखा जाता था तो यह लैटिन शब्दय और विदेशी दर्ती से आया था उसको हम आज भी ढो रहे हैं जबकि हमार भारत वर्ष चिकित्सा के छेत्र में अग्रणी रहा है आयरवेद से ही सारी चिकित्सा पद्दतियां उत्पन हुई हैं तो मेरे मन में एक विचार आया कि क्यों ना इस आरेक्स को अपने प्रेस्क्रिप्शन पैट से हटाया जाए और राम में पूरा देश हो रहा है और राम ही इस तेश की आत्मा है और राम शब्द लिखने से एक नव स्फूर्थ ही आती है बदन में तो क्यों ना मरीजों को हम राम आरेक्स की जगे लिखें और उसको मरीज जो है उसको मरीज को उस राम शब्द से एक प्रेणा भी मिलेगी और उसको एक अच्छा संदेश जाएगा और उसके अंदर भी एक इस पूरती आएगी और आधा तो वह उस राम शब्द से ही ठीक हो जाएगा तो हम लोगों ने ये प्रियोक करना शुरू किया और फिर देखा कि इसका बड़ा अच्छा परणाम मिल रहा है तो हमने हमारे डॉक्टर सेश्टन के जो हमारी एक भी बिन चिकित्सा पद्धतियों के चिकित्सकों का एक महा संग्टन है जिसमें एलोपैथिक, आयरवेदिक, होमेपैथिक, युनानी सभी प्रकार के चिकित्सक हैं और जिसको हम लोग पिछले 15 वर्ष्टों से कानपूर नगर में समय समय पर चिकित्सा घुष्टियो के माद्यम से कैम के माद्यम से जन सेवा कर रहे हैं तो हमने अपने बीच में चर्चा की और सभी ने इस बात को पसंद किया और फिर हम लोगों ने एक सर्कुलर जारी किया और सभी चिकित्सकों से जो हमारे सदसे हैं अत्वा नहीं हैं उन सभी चिकित्सकों से रूत कि इस लेटिन शब्द को आरेक्स को हटा कर इसकी जगे हम राम लिखना शुरू करें जिससे हमारे मुरीजों को और ज्यादा फायदा हो और एक राम में वाता बरन पूरे देश में बन सके इसकी पहलम ने की है और इसके बहुत अच्छे सुकत परणाम मिल रहे हैं हमारे साथ जो देश और परदेश के नामी चिकिस्तक हैं वो भी जुřर रहे हैं डॉक्तर व्यन त्रिपाती जो चिकिस्ता महानिदेशक उत्तर-परदेश रहे हैं चिकिस्ता श्रिक्षा के उन्होंने फीराम लिखना शुरू कर दिया है ऐसे बहुत से लोग इन्यान मेडिकल इंच्रि करेटरी डॉक्टर इसके निगम जो राम लिखना शुरू कर दिया है डॉक्टर जगदीश सिंग रावत कैंसर के चिकित्सक हैं उन्होंने भी राम लिखना शुरू किया इस तरह यह पहल बढ़ती जा रही है और मुझे लग रहा है कि पूरे देश के चिकित्सक को बलकि हेड है वो लोग भी राम को मान रहे हैं यूए में मंदिर बन रहा है राम का तो ऐसी इस्तिती में चाहें वो किसी धर्म किसी जाति का व्यक्ति हो अगर राम लिखेगा अपने प्रिस्क्रिप्शन पहट पर डॉक्टर तो निश्चेत रूप से उस मरीज को जिसके लिए लिख रहा है राम लिखने के बाद दमाएं लिखेगा तो उस राम की जो शक्ति है उन दवाओं में समाहित हो जाएगी और एक अच्छा परणाम उस मरीज को भी मिलेगा एक सर यह हैं डॉक्ट सब यह की यह भी आया था कि जो इस तरीके से मरीजों के लिए अपनी राम ल है जो मरीज दवा ले जाते हैं वो किस तरीके की आप से बाते करते हैं बहुत अच्छी बाते करते हैं और यह मुझे प्रिणा मिली थी एक वीडियो से एक वीडियो वाटसप पर आया था एक मेडिकल स्टोर वाला एक जो भी परच्छी डॉक्टर की लेके आता था मरीज उसकी दवा निकालता था दवा निकालने के बाद वो दो मिनट अपने मंदिर में भगवान का उसने एक छोटा सा आला बना रखा था उसमें वो उस दवा को दिखाता था और मन में एक शलोक बोलता था राम का और उसके बाद वो दवा देता था उसमें यह संदेश गया कि ब करें तो हमने देखा कि हम अपने पैड़ पर राम कहां लिख सकते हैं तो हमें लगा कि यह जो लेटिन शब्द है, इसको हम अटाएं और यहां पर रामशद का पियोक करें तो उस्से इन दौाओं का क्योंकि उस लेटिन शब्द का अर्त है कि जो हम दमाएं लिख रहे हैं वो दमाएं अच्छी तरह कारे करें उस हीलिंग देवता की की इस्तुति करते हुए दमाएं लिख रहे हैं तो राम हमारे जो देवता हैं तो हम राम का नाम लिखेंगे तो और उसका सकारात में प्रभाव होगा और जब मैंने ऐसा यह प्रारम किया तो जो हमारे जो मरीज है उनसे जो हमें फीडवाइक मिला तो मुझे लगा कि यह तो बहुत अच्छा कार्य हो रहा है जो डॉक्टर्स अच्छा कि जो दुनिया भर के तमाम सारे डॉक्टर्स हैं वो अभी भी उसी तरीके कि उसमें भी लिखने आरेक्स लिखने उनसे क्या अपील करना चाहिए उनसे मैं यही अपील करूँगा कि हम जब भारत देश में हैं और राम हमारे देवता हैं और राम की शक्ती को सब जानते हैं मर्यादा पुर्शृत्तम राम है और वो हमेशा सबका भलाही करते आए हैं तो यूगों यूगों से राम का नाम चल रहा है तो हम उस विदेशी शब्द का प्योग बंद करें और राम शब्द का प्योग करें और फिर अपनी दमाएं लिखें तो निश्चित रूप से ये मरीजों के लिए अच्छा होगा मरीजों को एक अलग से एक संबल मिलेगा शक्ती मिलेगी उन दमाओं की क्रिया शीलता बढ़ेगी मेरा ऐसा विश्वास है तो यह थे प्रोफेसर डॉक्टर वियन आचारे जिनका कहना कि अब हमारे भारत में तो ये राम लिखना सुरू कर दिया गया है और दुनिया भर के डॉक्टर से अपील है सहरा समय की भी अपील है कि अगर वो राम का नाम आर एक्स के जगाए पर लिखते हैं तो जाहिर जबात है मरीजों को खासा इसका रलाब भी होगा और एक नई एक जो राम के हमारे अराद राम है उनका नाम भी जन जन तक पहुँचेगा और लोगों को जाहिर जबात है कहीं ने कहीं इसका एक बड़ा फाइदा जरूर होगा कानपुर से कामेरा परसन रवी सर्मा के साथ सुनील गुता सहरा समय